पवन और उसकी पत्नी कोमल दोनों मिलकर ढाबा चलाते थे। उनका अपना एक छोटा सा ढाबा था जिस पर सभी लोग आकर खाना खाया करते थे और वो भी सबको बड़े ही प्यार पूर्वक खाना खिलाया करते थे। बहुत अधिक तो नहीं, लेकिन इतनी आमदनी थी कि घर का खर्चा वो बड़े आराम से उठा रहे थे। उनके दो बच्चे थे जो स्कूल में पढ़ते थे। सब कुछ बिल्कुल सही चल रहा था कि कुछ दिन बाद उनके ढाबे से थोड़ी दूर पर एक बहुत बड़ा सुंदर रेस्टोरेंट खुल जाता है, जिसका मालिक मुकेश पवन के पास आकर कहता है।
सुनो, मैं तुम्हें अच्छे पैसे दूंगा, तुम अपना ये ढाबा बंद करो। तुम्हारे इस गंदे ढाबे की वजह से मेरे रेस्टोरेंट की शोभा खराब हो रही है। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये ढाबा मैं पिछले बारह सालों से चला रहा हूं। आपके कहने से मैं अपना काम क्यों बंद करूं? आप अपना रेस्टोरेंट यहां से हटा लो। आपने इसे यहां पर बनाया ही क्यों है? तुम्हारी इतनी मजाल कि तुम मुझसे इस तरह से बात कर रहे हो। अभी मैं तुम्हें प्यार से समझा रहा हूं, लेकिन लगता है तुम्हारी समझ में कुछ आ नहीं रहा है। मैं तुम्हें एक दिन का टाइम देता हूं, अपना ढाबा यहां से बंद करो और चलते बनो।
पवन ये सुनकर दुखी हो जाता है। उसकी पत्नी पवन से कहती है, क्यों परेशान हो रहे हो? हमारे गणेश जी है ना हमारे साथ में, उन्हीं की कृपा से तो आज तक ये ढाबा चलता हुआ आ रहा है और आगे भी उनकी कृपा हम पर हमेशा बनी रहेगी। ऐसे लोगों से डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है आपको।
तुम्हारा शुक्रिया कोमल, तुम ना होती तो मुझे कौन हौसला देता। मैं बिल्कुल भी नहीं डरूंगा, मैं इसी तरह से अपना ढाबा चलाता रहूंगा।
जो लोग खाली दाल रोटी सब्जी खाने के लिए ढाबे पर आते थे, वो रेस्टोरेंट के बाहर लगे हुए पैम्पलेट पर जब देखते हैं कि अलग-अलग तरह के खाने वो भी सस्ते दामों पर, तो वो रेस्टोरेंट की तरफ खींचे चले जाते हैं, जिस कारण अब पवन की आमदनी कम होने लगती है।
पता नहीं इस मुकेश ने अपने यहाँ क्या-क्या खाने में बना लिया है। मुझे तो आधे खाने का नाम भी नहीं पता। इसकी वजह से अब हमारे ग्राहक भी कम हो गए हैं।
तुम हमेशा परेशान ही रहते हो, ये कहावत भूल गए हो क्या? नया नौ दिन, पुराना सौ दिन। लेकिन अंदर ही अंदर कोमल को बड़ी चिंता हो रही थी। वो शाम को मंदिर जाती है और गणेश जी से प्रार्थना करती है, हे विनायक, ये हमारे साथ क्या हो रहा है? दिन ब दिन आमदनी कम होती जा रही है। हे भगवान, कुछ भी बुरा मत होने देना, आकर सब कुछ संभाल लो। फिर कोमल रोने लगती है। तभी एक मोटा सा आदमी जिसका पेट निकला हुआ था कोमल के पास आता है।
क्या हुआ बहन जी, आप क्यों रो रही हैं?
क्या बताऊं भैया, हमारे साथ बहुत बुरा हो रहा है। हम बारह साल से ढाबा चला रहे थे, अब सामने रेस्टोरेंट खुल गया है। आमदनी कम हो गई है, बच्चों के खर्चे तो उतने ही रहेंगे ना। और जब से ऐसा हुआ है तब से मेरे पति का मन भी उदास है। अब वो काम में उतनी दिलचस्पी भी नहीं ले पा रहे हैं।
अच्छा, ऐसी बात है। सुनो बहन, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हें रोजाना मुझे आधा किलो लड्डू खिलाने होंगे।
आप अकेले आधा किलो लड्डू खाएंगे?
<laughs> वो ऐसा है ना कि जब तक मैं लड्डू नहीं खाता तो मुझसे काम नहीं होता। लेकिन काम की चिंता बिल्कुल मत करना, मैं अपना काम इतना अच्छा करता हूं कि आपका ढाबा ऐसे ही चलता रहेगा कि बस आप देखते ही रह जाएंगी।
ये सुनकर कोमल खुश हो जाती है और उसे अगले दिन ढाबे पर आने को कहती है। जब वो घर जाती है तो बहुत ही दुखी होती है। आज पवन बहुत ही दुखी था और रो रहा था। तुम रो क्यों रहे हो? क्या हो गया है? तुम इतने जल्दी हिम्मत कैसे हार गए?
तुम्हें क्या बताऊं कोमल, तुम्हें तो पता ही है, जिस साहूकार से मैं सामान लेकर दुकान में डालता हूं, मुझे उसका बकाया वापस करना था और आज उसने मुझे कई लोगों के सामने बकाया चुकाने के लिए कहा। पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं पैसे समय से नहीं चुका पाया। बहुत शर्म आ रही थी। सब लोग ऐसा लग रहा था कि मेरे ऊपर हंस रहे हैं। और फिर घर आया तो बिट्टू ने कहा कि उसके जूते फट गए हैं, लेकिन अब मेरे पास इतना पैसा है ही नहीं। मैं अपने आप को बड़ा लाचार महसूस कर रहा हूं।
अरे हाँ, आज मुझे मंदिर में एक आदमी मिला था। सुबह वो हमारे ढाबे पर आएगा। कह रहा था आधा किलो लड्डू दोगे तो मैं ऐसा काम करके दूंगा कि तुम लोग देखते रह जाओगे।
क्या कहा तुमने? आधा किलो लड्डू? अरे बाप रे बाप, कौन आधा किलो लड्डू खाता है?
माँ, मुझे भी लेकर जाना कल ढाबे पर। मैं भी देखना चाहती हूँ कि कौन इंसान है जो आधा किलो लड्डू खाता है। ओहो, तुम लोग तो मेरे पीछे ही पड़ गए। भाई, उसने जो कहा मैंने तुम लोगों को बता दिया और उसने ये भी कहा कि पूरा दिन काम खत्म होने के बाद ही वो आधा किलो लड्डू लेगा। अगले दिन सुबह बच्चे स्कूल चले जाते हैं। पवन और उसकी पत्नी दोनों अपने ढाबे पर आते हैं। वहां पर साफ सफाई करते हैं कि तभी वहां पर मुकेश आ जाता है।
सोच लो पवन, तुम अभी भी मुझसे पैसे ले सकते हो और यहां से ढाबा हटा सकते हो। अब तो तुम्हारी आमदनी भी नहीं हो रही है। <laughs> मैंने कहा था ना कि अब तुम्हारा ढाबा कभी नहीं चलेगा। और मेरे रेस्टोरेंट को देखो क्या चमकता है। भैया, तनिक मुझे ये समझाने की कोशिश करो कि आप बार बार हमारे पास क्यों चले आते हो। हम अपने ढाबे में कुछ भी करें तो आपको उससे क्या? चले जाओ यहां से और फिर कभी यहां पर मत आना।
मुकेश हंसता हुआ वहां से चला जाता है। दोनों पति पत्नी अपने काम की तैयारी करने लगते हैं। कोमल बार बार इधर उधर देख रही थी कि वो आदमी अब तक क्यों नहीं आया।
इधर उधर क्या देख रही हो? क्या तुम उस आधा किलो लड्डू वाले इंसान का इंतजार कर रही हो? भूल जाओ, ऐसे तो ना जाने कितने लोग आ जाएंगे दिलासा देने के लिए।
कोमल उदास हो जाती है, फिर वो सब्जी तैयार करने लगती है। एक दो ग्राहक उनकी दुकान पर आते हैं और खाना खाने बैठ जाते हैं। कोमल की नजरें अभी भी उस आदमी को ढूंढ रही थी और फिर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। हाथ में एक छोटा सा डब्बा पकड़े हुए वो आदमी डोलता हुआ सा चल रहा था। उसका मोटा पेट उसकी तेज से चलने के कारण हिल रहा था।
माफ करना, मुझे थोड़ा लेट हो गया। अरे, आपका छोटा सा ढाबा तो बड़ा ही सुंदर है।
तुम्हारा धन्यवाद, लेट होने के लिए कोई बात नहीं, लेकिन अब मुझे बताओ कि तुम क्या कर सकते हो। और पहले तो तुम मुझे अपना नाम बताओ, मैं तो तुम्हारा नाम पूछना ही भूल गई थी।
मुझे किसी भी नाम से पुकार लो, मैं तो उसी नाम से सुन लेता हूँ, लेकिन वैसे मेरा नाम कपिल है। बातें ही अच्छी बनाते हो या काम भी कर लेते हो? मैंने अपनी छोटी बहन से वादा किया है, अब देखो मेरा कमाल।
तभी वो कोमल और पवन को एक जगह पर बैठा देता है और खुद काम करने लगता है। वो बड़े बड़े पतीले रखता है और एक साथ कई पतीलों में खाना बनाना शुरू कर देता है। इस तरह काम करता हुआ देखकर दोनों हैरान दिखते हैं। खुशबू से आसपास से गुजरते वाले लोग खुशबू की तरफ खींचे चले आते हैं। और जब पवन ने देखा कि वो उनकी तरह दाल सब्जी रोटी ही नहीं, वो चाइनीज और इटालियन भी बना रहा है, तो वो हैरान हो जाता है क्योंकि उसके पास उनका बनाने वाला सामान भी नहीं था।
ये सब तुमने कैसे किया? मेरे पास तो ये सामान भी नहीं था। ये डिब्बा है ना मेरे पास, ये सब खजाने से भरा हुआ है। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, बस अब तुम दोनों खड़े हो जाओ क्योंकि ग्राहकों की लाइन लगने वाली है।
और फिर ऐसे ही हुआ कि पवन के ढाबे के बाहर लंबी लाइन लग गई। लोग अपनी अपनी पसंद का खाना खरीद रहे थे और कोमल और पवन उन लोगों को खाना दे रहे थे। कपिल जल्दी जल्दी सबके लिए खाना बना रहा था। उधर रेस्टोरेंट में एक दो लोग ही बैठे हुए थे। आज खाली खाली रेस्टोरेंट को देखकर मुकेश का सर चकरा गया। वो बाहर आता है तो देखता है कि पवन के ढाबे पर लंबी लाइन लगी है।
ये क्या, उसके ढाबे पर आज इतनी लंबी लाइन क्यों लगी हुई है? क्या खाना फ्री में बांट रहा है? नहीं मालिक, मुझे लगता है पवन ने कोई रसोइया रख लिया है जो सब कुछ बनाता है, चाइनीज भी, इटालियन भी और बहुत सारा खाना। अच्छा, ऐसी बात है। इस आदमी के बारे में पता लगाना पड़ेगा। अगर ये हमारे साथ काम करे तो हमारे रेस्टोरेंट पर तो और ज्यादा लोग आने लगेंगे।
कपिल फुर्ती से काम कर रहा था। पवन और कोमल दोनों ग्राहकों को संभाल रहे थे और देखते ही देखते रात हो जाती है। सारा काम खत्म करने के बाद कपिल अपने लिए आधा किलो लड्डू मांगता है। ये लो भैया, अपने आधा किलो लड्डू, तुमने तो कमाल कर दिया। हम छह महीने में भी इतना पैसा नहीं कमा पाते जितना आज हमने एक दिन में कमा लिया। कल तो आओगे ना?
हाँ हाँ क्यों नहीं आऊंगा?
कपिल वहां से चल देता है कि थोड़े आगे जाकर मुकेश उसका रास्ता रोक लेता है।
मैंने सुना है तुम सिर्फ आधा किलो लड्डू लेकर आई हो। तुम्हें उसने पैसे भी नहीं दिए हैं, खाना भी नहीं दिया है। मेरे साथ काम करो, मैं तुम्हें रेस्टोरेंट में रहने की जगह दूंगा, खाना दूंगा और आधा किलो की जगह एक किलो लड्डू दूंगा। नहीं नहीं, मैं बस इतने में ही खुश हूं। मुझे जो चाहिए था मुझे मिल गया है। मैं किसी और के साथ काम नहीं करूंगा। अब तुम जाओ भैया, मुझे घर जाना है। तुम्हारी तो एक पत्नी है, मेरी तो दो पत्नियां हैं। अगर टाइम से नहीं पहुंचा तो मुझसे लड़ाई करेंगी। क्या कहा तुमने? तुम्हारी दो दो पत्नियां हैं?
और कपिल मुस्कुराता हुआ वहां से चल देता है। उसका गोल मटोल पेट उसके चलने से हिल रहा था। अगले दिन भी पवन के ढाबे पर लंबी लंबी लाइन लगी हुई थी और रेस्टोरेंट बिल्कुल खाली पड़ा हुआ था। आज मुकेश ने खाने के दाम भी कम कर दिए, लेकिन तब भी कोई वहां नहीं गया। रात हुई और कपिल अपना आधा किलो लड्डू का डब्बा लेकर अपने घर चल दिया। लेकिन उधर मुकेश सबके चले जाने के बाद में एक चूहों से भरा हुआ डब्बा पवन के ढाबे के अंदर छोड़ देता है। सुबह दोनों पति पत्नी जाकर ढाबा खोलते हैं तो देखते हैं कि मुकेश चिल्लाता हुआ भाग रहा है और उसके रेस्टोरेंट से बहुत सारे चूहे भी निकल रहे हैं। और मुकेश पवन और कोमल को देख लूंगा देख लूंगा बोलते हुए वहां से भाग जाता है कि तभी कपिल भी वहां आता है।
क्या हुआ कोमल बहन, ये मुकेश भाग क्यों रहा है?
अरे क्या बताऊं भैया, देखो तो बेचारे का कितना नुकसान हो गया है। रात को उसके रेस्टोरेंट में बहुत सारे चूहे घुस गए हैं।
जैसी करनी वैसी भरनी।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं बोलते, किसी के लिए बुरा नहीं सोचते। ये सब कुछ हमारे साथ भी हो सकता था।
सोचा तो उसने यही था, लेकिन फिर बाजी उल्टी पड़ गई। अच्छा, और तुम्हें यह बात कैसे पता चली?
तभी कपिल की जगह भगवान गणेश आ जाते हैं और वो पवन और कोमल को बताते हैं कि मुकेश के क्या इरादे थे और फिर वो उन दोनों को आशीर्वाद देते हैं कि उनके ढाबे पर काम इसी तरह चलता रहेगा। ये सुनकर कोमल और पवन दोनों बहुत खुश होते हैं कि गणेश जी ने आकर उनके ढाबे को संभाला और तब से उन्होंने उस ढाबे का नाम गणेश जी का ढाबा रख दिया।
जहां आज के बच्चे अपने माता पिता को घर से बाहर निकालकर अपने जीवन को सुख और खुशहाल समझते हैं, वहीं यह बालक अपने माता पिता की सेवा करना ही अपना धर्म कर्तव्य समझता है। इस कहानी के बारे में शायद ही कोई व्यक्ति ऐसा रहा होगा जिसने ना सुना हो। माता पिता की सेवा में अपना पूरा जीवन समर्पित कर देने वाले श्रवण कुमार की कहानी हम सदियों से सुनते आए हैं। त्रेता युग में जन्मे श्रवण कुमार ने सुख और दुख को भूलकर अपने अंधे माता पिता की पूर्ण भाव से सेवा की थी और आने वाली पीढ़ी के लिए मिसाल पेश की। आज भी सभी श्रवण कुमार को उनकी मातृ पितृ भक्ति के लिए याद करते हैं। यह त्रेता युग की एक पौराणिक कथा है। श्रवण कुमार के माता पिता अंधे थे। उनकी आंखों से कुछ दिखाई नहीं देता था। श्रवण की मां ने बहुत कष्ट झेलकर अपने बेटे का पालन पोषण किया। पिता किसी तरह मेहनत मजदूरी करके अपने परिवार के लिए भोजन जुटा पाते थे। श्रवण कुमार शांतनु नामक एक साधु के पुत्र थे। उनकी माता का नाम ज्ञानवती था, जो एक धर्मपरायण स्त्री थी। उनके माता पिता नेत्रहीन थे। बड़े कष्ट सहकर उन्होंने उनका पालन पोषण किया था। इसलिए माता पिता के प्रति उनके मन में अथाह प्रेम और श्रद्धा थी। बालक श्रवण कुमार अपने माता पिता के कष्टों को भली भांति समझते थे। थोड़े बड़े हुए तो श्रवण कुमार अपने माता पिता के कामों में हाथ बंटाने लगे और पूरे तन मन से माता पिता की सेवा करते थे। सुबह उठकर माता पिता को भजन कीर्तन सुनाते, फिर चूल्हा जलाकर खाना पकाते। माँ श्रवण को मना करती, बेटा श्रवण, तू हमारे लिए इतनी मेहनत क्यों करता है? भोजन तो मैं बना सकती हूँ। इतना काम करके तो तू थक जाएगा, रहने दे तू।
नहीं माँ, तुम्हारे और पिताजी का काम करने में मुझे जरा भी थकान नहीं होती। मुझे आनंद मिलता है। तुम देख नहीं सकती हो, इसलिए रोटी बनाते हुए तुम्हारे हाथ जल जाएंगे। मैं बना लूंगा, आप रहने दो। हे भगवान, हमारे श्रवण जैसा बेटा हर माँ बाप को मिले जो हमारा कितना ख्याल रखता है।
माता पिता श्रवण को आशीर्वाद देते न थकते। श्रवण के माता पिता रोज भगवान की पूजा करते। श्रवण उनकी पूजा के लिए फूल लाता, बैठने के लिए आसन बिछाता। माता पिता के साथ श्रवण भी पूजा करता। वे नदी से पानी भर कर लाते, जंगल से लकड़ियां चुनकर लाते, भोजन तैयार करते और घर के समस्त कार्य करते। माता पिता की सेवा करना वे अपना परम धर्म मानते थे। दिन भर मेहनत करने के बाद जब श्रवण कुमार शाम को वापस आते तो सोने से पहले माता पिता के पांव दबाते। विवाह योग्य होने पर माता पिता द्वारा उनका विवाह करवा दिया गया।
किंतु जिस स्त्री से उनका विवाह हुआ, वह श्रवण कुमार के नेत्रहीन माता पिता को बोझ स्वरूप मानती थी। वह दिखावे मात्र के लिए श्रवण कुमार के समक्ष माता पिता की सेवा करती और पीठ पीछे उनसे बुरा व्यवहार करती थी। जब श्रवण कुमार को इस विषय में ज्ञात हुआ तो उन्होंने अपनी पत्नी को फटकार लगाई। तब रूठ कर वह अपने मायके चली गई और कभी वापस नहीं आई। पत्नी के जाने के बाद श्रवण कुमार ने अपने माता पिता को कभी कोई दुख नहीं पहुँचने दिया। समय के साथ श्रवण कुमार के माता पिता वृद्ध हो चले थे। उनकी इच्छा मृत्यु पूर्व तीर्थ यात्रा पर जाने की थी। एक दिन उन्होंने अपनी इच्छा श्रवण कुमार को बताई।
बेटा, तुम्हारे जैसे पुत्र को पाकर हम तो धन्य हो गए हैं। अब एक और हमारी इच्छा है। कौन सी इच्छा है पिताजी? क्या चाहते हैं आप? आप आज्ञा दीजिए, प्राण रहते आपकी इच्छा पूरी ज़रूर करूँगा।
पुत्र, हम तीर्थ यात्रा करना चाहते हैं। अब उसी से हमारे हृदय को शांति मिलेगी। अपने माता पिता की ये बात सुनकर श्रवण कुमार ने ये निश्चय किया कि वो अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा कराएँगे। श्रवण कुमार अपने माता पिता की इस इच्छा की पूर्ति की तैयारियों में लग गए। उन दिनों रेल, बस और ट्रेन नहीं हुआ करती थी। तब दो बड़ी टोकरियों को एक मज़बूत लकड़ी के दोनों छोर पर बांधकर श्रवण कुमार ने एक कांवर तैयार किया। फिर श्रवण कुमार ने अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा पर चलने की बात बताई। उसके बाद श्रवण कुमार ने कांवर की एक टोकरी में अपने पिता को बिठाया और एक में माता को। फिर उस कांवर को अपने कंधों पर लादकर वे विभिन्न तीर्थों की यात्रा पर निकल गए। जब वो अपने माता पिता को कांवर पर बैठाकर ले जा रहे थे तो रास्ते में मिलने वाले लोग श्रवण कुमार को आशीर्वाद दे रहे थे। अपनी स्वयं की परवाह किए बिना कठिन और लंबी यात्रा के बाद श्रवण कुमार ने अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा कराई। श्रवण कुमार उन्हें कई तीर्थों पर लेकर गए और वहाँ का संपूर्ण नज़ारा अपने माता पिता को बोलकर सुनाते तो एक तरह से माता पिता श्रवण की आँखों से समस्त तीर्थों के दर्शन कर रहे थे। श्रवण कुमार दिन के समय यात्रा करते और रात्रि में अपनी दिन भर की थकान मिटाने के लिए विश्राम करते। इस तरह यात्रा करते करते उन लोगों को कई महीने बीत गए। एक संध्या श्रवण और उसके माता पिता अयोध्या के पास एक जंगल में विश्राम कर रहे थे।
बेटा, तुम्हारे जैसा बेटा पाकर हमारा जीवन धन्य हुआ। हमारा बोझ उठाते हुए थक जाते हो, पर कभी उफ नहीं करते।
पिता ने श्रवण को आशीर्वाद दिया।
ऐसा न कहें पिताजी, माता पिता बच्चों पर कभी बोझ नहीं होते। ये तो मेरा कर्तव्य है, आप मेरी चिंता न करें।
श्रवण के माता पिता बहुत देर से प्यासे थे। श्रवण कुमार के माता पिता ने उनसे पानी पिलाने को कहा। श्रवण कुमार ने जब अपने कलश में पानी देखा तो कलश बिल्कुल खाली था। श्रवण कुमार कलश लेकर जल की खोज में निकल पड़े। पास ही उन्हें एक नदी दिखाई पड़ी और वे नदी तट पर पहुँच गए। उस दिन अयोध्या के राजा दशरथ उसी वन में आखेट कर रहे थे। दिन भर वन में भटकने के उपरांत भी उन्हें कोई आखेट ना प्राप्त हो सका। वे वापस लौटने का मन बना ही रहे थे कि राजा दशरथ को नदी तट पर आहट सुनाई पड़ी। राजा दशरथ ने सोचा कि अवश्य ही कोई वन्य जीव नदी तट पर प्यास बुझाने आया है। शब्द भेदी बाण चलाने में पारंगत राजा दशरथ ने आहट की दिशा में बाण छोड़ दिया, किंतु वह कोई वन्य प्राणी नहीं, अपितु श्रवण कुमार थे, जो अपने माता पिता के लिए कलश में जल भर रहे थे। बाण उनके सीने में जा घुसा और वे पीड़ा से कराह उठे। यह कराह सुनकर राजा दशरथ को अपनी त्रुटि का ज्ञान हुआ और वे नदी के तट पर पहुँचे, जहाँ राजा दशरथ को घायल अवस्था में श्रवण कुमार पड़े मिले। राजा दशरथ प्रायश्चित से भर उठे। वे श्रवण से क्षमा याचना करने लगे।
मुझे क्षमा कर दो बेटे, मुझसे बहुत बड़ा अपराध हो गया है। मैंने तो जानवर समझकर तीर चलाया था।
तब श्रवण कुमार ने कहा,
हाँ, राजन, मुझे अपनी मृत्यु का कोई दुख नहीं है। दुख है कि मैं अपने माता पिता की इच्छा पूर्ण नहीं कर सका। मैं उन्हें समस्त तीर्थों की यात्रा न करा सका। इस समय वे प्यास से व्याकुल हैं। कृपा कर आप इस कलश में पानी भरकर उनकी प्यास बुझा दीजिए।
इतना कहकर श्रवण ने प्राण त्याग दिए। अनजाने में स्वयं से हुए अपराध से दुखी राजा दशरथ श्रवण के माता पिता के पास पानी का कलश लेकर पहुँचे। श्रवण कुमार के माता पिता कदमों की आहट से जान गए कि वह उनका पुत्र नहीं है।
कौन हो तुम और मेरा पुत्र श्रवण कहाँ है?
उनके पूछने पर दशरथ ने पूरा वृतांत सुना दिया।
मुझे माफ कर दो। आप लोग अनजाने में मेरे हाथ से आपके पुत्र की मृत्यु हो गई है। आप चिंता न करें, आज से मैं आपकी सेवा करूँगा। आप मुझे अपना पुत्र श्रवण ही समझे।
अपने पुत्र की मृत्यु का समाचार सुन माता पिता विलाप करने लगे और उन्होंने दशरथ को श्राप दिया।
हे प्रभु, मेरा पुत्र श्रवण।
जिस तरह हम अपने पुत्र के वियोग में तड़प तड़प कर प्राण त्याग रहे हैं, एक दिन तू भी इसी तरह अपने पुत्र के वियोग में तड़प तड़प कर प्राण त्याग देगा।
राजा दशरथ को श्राप देकर श्रवण कुमार के माता पिता ने अपने प्राण त्याग दिए। इस श्राप के कारण राजा दशरथ को तब पुत्र वियोग भोगना पड़ा, जब मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम चौदह वर्ष के वनवास के लिए वन चले गए। पुत्र वियोग में तड़पते हुए ही राजा दशरथ ने अपने प्राण त्यागे। श्रवण कुमार का नाम इतिहास में मातृभक्ति और पितृभक्ति के लिए अमर रहेगा।